Now what is the unit of current? देखिए चार्ज की unit, SI unit is what? Coulomb. And what is the unit of time? It is, it is second. It is second. So it is coulomb per second. इसको बोलना चाहिए हमको कूलम्ब पर सेकंड, कूलम्ब प्रति सेकंड। लेकिन बार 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 हमको इसका यूज करना पड़ता है। सो एंड्रे एम्पियर के ऑनर में it is called ampere. Ampere इसकी यूनिट होती है, SI unit is ampere. Okay, अब मान लीजिए हमको बोलते हैं भाई ये करंट है तो करंट की डायरेक्शन भी होनी चाहिए। करंट की डायरेक्शन क्या होती है? करंट का डायरेक्शन मतलब जो भी करंट है उसको जो भी डायरेक्शन पॉजिटिव चार्ज का होता है, धन आवेश, the direction of flow of positive charge is considered as the direction of current. जिस भी दिशा में धन आवेश मूव करता है, चलता है, गति करता है, उसी को धारा की दिशा माना जाता है। लेकिन यहां तो नेगेटिव चार्ज भी होता है, तो नेगेटिव चार्ज जिस डायरेक्शन में चलता है नेगेटिव, उसके अपोजिट डायरेक्शन में we considered the direction of electric current. Positive charge की डायरेक्शन में करंट की डायरेक्शन मानी जाएगी, बट नेगेटिव चार्ज के केस में अपोजिट दी डायरेक्शन करंट की मानी जाएगी। हम मॉर्निंग में बैठे हुए थे, ना हमारे अंदर हर हर्ष था ना विषाद था, मीन्स ना तो हम बहुत खुश थे और ना ही हम बहुत दुखी थे, सम पे थे, न्यूट्रल थे। It is called in physics it is called neutral. हमारा दोस्त आ गया, बहुत पुराना कॉलेज टाइम का, स्कूल टाइम का था वो हमारे साथ, हम लोगों ने से साथ साथ स्कूलिंग की थी, साथ साथ कॉलेज हमने पढ़ा था। अचानक से वो हैदराबाद से आ गया मेरे घर अचानक। अरे यार क्या बात है, क्या बात है, very happy now, very happy, बड़ा खुश, दिन भर रहा हमारे साथ, खाया पिया, पुरानी बातें याद करी, मस्ती करी, राइट। वो एक शाम तक आते आते वो हमारा जो टेम्पो था वो प्लस में ही चलने लग गया, चलने लग गया, चलने लग गया। मैंने सोचा कि एक दो दिन रुकेगा ये, अभी इतने जल्दी तो जाता नहीं है। लेकिन अचानक से शाम को बोलता नहीं नहीं मेरे को अभी शाम को ही फ्लाइट से वापस जाना है, अर्जेंट काम है। अब क्या हुआ, मेरे अंदर दुख हो रहा है, अब मेरे को दुख हो रहा है। अब वो फ्रेंड चला गया, वो वापस चला गया, अब वो फ्रेंड नहीं है, पर अभी मैं नेगेटिव फील कर रहा हूं। क्यों नेगेटिव फील कर रहा हूं? भाई सुबह जब वो नहीं था तब आप न्यूट्रल थे, अभी भी वो नहीं है, then you should feel neutral, तब भी आप न्यूट्रल फील करो, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी मेरे को नेगेटिव फील हो रहा है, दुख हो रहा है मेरे को, अरे यार इतने दिनों में आया था और मिला था और रुका भी नहीं और ये नहीं वो नहीं, राइट। सो कहने का मतलब है, अगर हम बोलते हैं हैप्पीनेस, सुख गया, इसका मतलब क्या हुआ? दुख आया। दुख गया, इसका मतलब क्या हुआ? सुख आया। नेगेटिव चार्ज का अगर ये डायरेक्शन है, means positive charge flowing in opposite direction. Negative charge का अगर ये डायरेक्शन है, means positive charge, equivalent positive charge. अगर ये चार्ज Q है, नेगेटिव चार्ज इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो Q ही पॉजिटिव चार्ज हम कंसीडर करेंगे, मान सकते हैं कि अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है। दैट्स वाई एक टर्म यूज किया गया, कन्वेंशनल करंट। कन्वेंशनल करंट का मतलब क्या? प्रचलित धारा, जो कन्वेंशन है हमारा, प्रचलित है। प्रचलन क्या है? पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन को ही हम करंट की डायरेक्शन मानते हैं। इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं हमारे इसमें, हमने पिछले चैप्टर में देखा था, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज वाले होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन, ये नेगेटिव चार्ज, ये इलेक्ट्रॉन, तो जिस भी डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे, exactly opposite is the direction of current considered. जिस भी दिशा में, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the direction of conventional current is opposite to the direction of electron flow. प्रचलित धारा की दिशा इलेक्ट्रॉनों के बहाव के अपोजिट, उल्टी मानी जाती है। इलेक्ट्रॉन जा रहा है left to right, means the current is flowing from right to left. ध्यान रखिए, नोट करिए, इंपॉर्टेंट। ओके, तो ये होती है कन्वेंशनल करंट। फिर इलेक्ट्रॉन का फ्लो भी होता है, वो भी एक करंट में कंसीडरेशन किया जाता है। नाउ इफ आई कंसीडर कि इलेक्ट्रॉन या चार्ज कितना है, Q charge is flowing, Q charge है, और छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं Q चार्ज के, खूब सारे पार्टिकल्स हैं, हजारों, लाखों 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 लाखों, पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है। हर एक पार्टिकल पे कितना चार्ज है? Q। और ऐसे कितने कितने पार्टिकल्स हैं ये? N पार्टिकल्स हैं। So what is the total charge? कुल चार्ज कितना हो जाएगा, कितना चार्ज फ्लो करेगा? निश्चित रूप से it is N times Q।
It is N times Q. So इस कंडीशन में अगर टी टाइम में, टी सेकेंड्स में इतना सारा चार्ज फ्लो कर जाता है एक डायरेक्शन में, तो current is considered as total charge N times Q divided by T. हम इसको Q डैश भी बोल सकते हैं। हर पार्टिकल के ऊपर कितना चार्ज है, Q dash. So total charge को हम Q मान सकते हैं। Total charge is N times Q dash. Q plus बोल दो, Q डैश बोल दो, Q1 बोल दो, कुछ भी। So simple current is N Q dash upon T. Number of charge particles, charge on each particle, time. कितने कितने कण हैं उनकी संख्या, हर कण पर आवेश का मान डिवाइडेड बाय समय, it is T. It is called current. Okay, अगर मान लो ये इलेक्ट्रॉन होते तो इलेक्ट्रॉन को चार्ज को ई से डिनोट किया जाता है, कन्वेंशन है, ई या ई माइनस बता दिया जाता है, क्योंकि पॉजिट्रॉन भी होता है वो ई प्लस बोला जाता है, पॉजिट्रॉन बोलते हैं इसको, opposite particle of electron, positron, है ना। सो, हम इसको अगर इलेक्ट्रॉन के नंबर्स हैं तो हम इसको एन ई अपॉन टी भी बोल सकते हैं। It is electron. Means if positrons are flowing in this direction, तब तो इसकी डायरेक्शन ही करंट की डायरेक्शन हो जाएगी। But if electrons are considered in this direction, the conventional current is considered in opposite direction. Plus और माइनस तो हमारी कहने की बातें हैं। ये हाथ प्लस है कि ये हाथ प्लस है? आप बोलोगे sir right hand is positive, left left hand is negative. नहीं, पर जो लेफ्टीज होते हैं, जो बाएँ हाथ से अपना काम करते हैं, उनके लिए तो ये मुख्य हाथ है, it is positive, this is negative. Day and night, which one is positive? दिन पॉजिटिव है कि रात पॉजिटिव है? आप बोलोगे सर दिन पॉजिटिव, हम सारा काम अपना दिन में करते हैं, day is positive, night is considered as negative. चोरों के लिए, चोरों के लिए उल्टा है, चोरों के लिए तो क्या बढ़िया रात है, मजा आ गया आज तो तीन घरों को निपटा दिया, है ना। चोरों के लिए night is positive, day is negative. तो पॉजिटिव नेगेटिव तो ये हमने कन्वेंशनली बना लिया कि ये और ये, अदरवाइज जो भी डायरेक्शन है वो हम फ्लो ऑफ चार्ज से डिनोट करते हैं, उससे ही मान के चलते हैं।